स्वागत है मेरे सुच अप्षेनल जुनेद विलॉग में और आज हम आ चुके है लोनार जिल में जो के बुल्धाना डिस्टिक के लोनार तालू का में स्टिक है जिसको लोनार जिल के नाम से जाना जाता है स्टिक है जाता है स्टिक है जाता है स्टिक है जाता है झाल झाल जैसे कि अब लुब देंगे देख सकते हैं बारोस ताइप आप लोगों को नजर आएंगा यहां पर पहले जो है तो लोग नाया करते थे लेकिन काकी टाइम से जो तो इसको बंद कर दिया गया है और मैंने जाता सुनाए तो यहां से पानी आ रहा है यहां पर जो है तो नासा के बहुत सारे बेग्यानिक जाए थे जोनों ने इसको रिसर्च किया लेकिन अभी तक मालूम नहीं हुआ है कि यह पानी कहां से आता है जैसे कि अब लोग देख सकते यह जीन यहां पर जो है तो एक मंदीर बनाया हुआ है और मैंने सुनाए कि यहां पर एक दर्गा दी है तो जैसे कि हम लोग ज्यादा जूम करके मैं दिखा रहा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा है जैसे कि आप लोग यह देख सकते हैं यह नीचे आने के लिए तो रास्ता बनाया गया है और मैं जहाँ पर वीडियो शूट करके दिखा रहा था आपको यह फ्रंट साइड है और अब तक जो है तो मैं नीचे आ चुका हूँ और यह जो है तो नीचे जील में जाने का रास्ता है लेकिन यह रास्ता जादा जादा दूर तक नहीं है और बाद में जो है तो पक डंटी टाइप आपको रास्ता बेखने के लिए मिलेगा और जहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पर लोग नहाते है और वो पानी जो तो यहाँ से गुजर कर जो है तो उस धील में जाया करता है मैं वीडियो में आपको आगे कि दिखाऊंगा कि यह पानी जो तो कहां पर जाकर मिलता है अच्पनी जो को उड़ को तो कि यहाँ थाल जो जो तो तो दो उड़ियो में जो तो कि वेगाँ जो थाल जो तो तो जैसे जैसे आप लोग नीचे आते जाएंगे फिल की तरफ तो वैसे वैसे आपको बहुत सारे जर्णे देखने के लिए मिलेंगे और मुझे यहाँ पर जर्णा नगर आया तो सोचो मैं आप लोग के लिए सोवीटी वीडियो बना कर आप लोग को मैं इसमें शेयर कर दूँ ये देख सकते हैं बहुत सारे लोग ने तो ऊपर भी नाते हैं अप बहुत ही ब्यूटीपूँ जर्णा बहराा है उपर से और एक बात मैं आप बहुत पता दू आप तो यह अप जहील के अरवहा जंगली जानवर भी यहाँ पर एक्स्प्लोर कर सकते बहुत सारे जो तो जंगली जानवर भी आप लोग यहां पर देखने के लिए और एक बात में आप लोग को पता दो पहले जील में जाने के लिए कोई भी चार्ज पे नहीं करना पड़ता था और यह रास्ता है नीचे जाने के लिए और अभी हम यह रास्ते से आये हुए हैं और मैं आपको नीचे जाने का रास्ता दिखाता हूं यह नीचे जाने का रास्ता है और यहां पर देखो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी और यहां से जो है तो पूर